आप सभी का इस वीडियो में स्वागत है। हमने पिछले वीडियो में वृत्त की परिधि और क्षेत्रफल की सहायता से एक उदाहरण को हल किया था। आज इस वीडियो में हम देखेंगे कि इस प्रकार के प्रश्नों को हल करते समय सामान्यतः क्या गलतियाँ हो सकती हैं। टीना सात मीटर के एक वृत्ताकार पथ पर घूम रही है, जो कि वृत्ताकार पार्क के बाहर की तरफ़ है। यदि पार्क की त्रिज्या 18 मीटर है तो पथ का क्षेत्रफल क्या होगा? निम्न में से कौन सा उत्तर सही है? प्रश्न को हल करने के लिए वीडियो को रोकें और फिर अपने उत्तर का मिलान करें। आइए विकल्प तीन पर चर्चा करते हैं। चूँकि हमें दिया गया है कि टीना एक सात मीटर वृत्ताकार पथ पर घूम रही है, जो कि पार्क के बाहर की ओर है। अतः हम कह सकते हैं कि इस वृत्ताकार पथ व पार्क की कुल त्रिज्या यानी कि आर 25 मीटर होगी, जिसे हम इस वृत्त से प्रदर्शित करते हैं। तो क्या आप इससे पथ का क्षेत्रफल ज्ञात कर सकते हैं? चलिए देखते हैं। सबसे पहले हम संपूर्ण वृत्त के क्षेत्रफल को ज्ञात करते हैं, जिसे समीकरण एक से दर्शाते हैं। इसी प्रकार पार्क के क्षेत्रफल वाले वृत्त को ज्ञात करते हैं, जिसे समीकरण दो से दर्शाते हैं। चूँकि हमें पथ का क्षेत्रफल ज्ञात करना है, इसलिए समीकरण एक से समीकरण दो को घटा देते हैं, जिसे हल करने पर पथ का क्षेत्रफल 946 वर्ग मीटर प्राप्त होता है। अतः विकल्प तीन सही उत्तर है। यदि आपने विकल्प एक का चयन किया है तो यह अच्छी कोशिश है, परंतु यह गलत उत्तर है, क्योंकि जब आपको पथ का क्षेत्रफल ज्ञात करना होता है, तब आप पथ की चौड़ाई को ही त्रिज्या मान लेते हैं और उसी आधार पर हल कर देते हैं।
जिसके कारण आपका उत्तर गलत हो जाता है। यदि आपने विकल्प दो का चयन किया है तो यह अच्छी कोशिश है, परंतु यह गलत उत्तर है, क्योंकि यहाँ आपने पथ का क्षेत्रफल ज्ञात न करके पार्क व पथ की कुल त्रिज्या से वृत्त का क्षेत्रफल ज्ञात कर लेते हैं, जिस कारण आपको गलत उत्तर प्राप्त होता है। अक्सर बच्चे इस प्रकार की गलतियाँ कर लेते हैं, जहाँ पर वह वृत्त की त्रिज्या या व्यास नहीं पहचान पाते और गलत क्षेत्रफल निकाल देते हैं। आइए एक और उदाहरण देखते हैं। रमेश अपने वृत्ताकार खेत में बाड़ लगवाता है। बाड़ लगाने की लागत पंद्रह रुपए प्रति मीटर की दर से है, जिसका कुल व्यय तीन हजार नौ सौ साठ रुपए है। यदि उसे अपने खेत की जुताई करवानी है तो उसे पचास पैसे प्रति वर्ग मीटर की दर से देने होंगे। तो क्या आप बता सकते हैं कि खेत को जोतने के लिए उसे कुल कितने रुपए देने होंगे? निम्न में से कौन सा उत्तर सही है? प्रश्न को हल करने के लिए वीडियो को रोकें और फिर अपने उत्तर का मिलान करें। आइए विकल्प एक पर चर्चा करते हैं। हमें दिया गया है कि बाड़ की कुल लागत पंद्रह रुपए प्रति मीटर के हिसाब से तीन हजार नौ सौ साठ रुपए है। इसका मतलब है कि बाड़ की कुल लंबाई दो सौ चौसठ मीटर है। तो क्या अब आप वृत्ताकार खेत की त्रिज्या ज्ञात कर सकते हैं? बिल्कुल सही। त्रिज्या ज्ञात करने के लिए हम परिमाप यानी कि परिधि के सूत्र की सहायता लेंगे, जिसे हल करने पर त्रिज्या यानी आर का मान 42 मीटर प्राप्त होता है। चूँकि हमें तो खेत को जोतने में लगा कुल व्यय ज्ञात करना है, जिसके लिए हमें खेत के क्षेत्रफल की आवश्यकता होगी। वृत्त के क्षेत्रफल के सूत्र में आर का मान रख हल करने पर वृत्त का क्षेत्रफल यानी खेत का क्षेत्रफल पाँच हजार पाँच सौ चवालीस वर्ग मीटर प्राप्त होता है।
क्योंकि हमें पता है कि खेत की जुताई 50 पैसे प्रति वर्ग मीटर है। इसलिए खेत को जोतने के लिए रमेश को दो हज़ार सात सौ बहत्तर रुपए देने होंगे। अतः विकल्प एक सही उत्तर है। यदि आपने विकल्प दो का चयन किया है तो यह अच्छी कोशिश है। परंतु यह गलत उत्तर है, क्योंकि आपने वृत्त की त्रिज्या ज्ञात करने के लिए परिधि के सूत्र में व्यास को दो आर के स्थान पर डी से प्रदर्शित कर देते हैं। और डी के मान को ही त्रिज्या यानी आर का मान मान लेते हैं और उसी आधार पर आगे हल कर देते हैं, जिससे आपका उत्तर गलत हो जाता है। तो उम्मीद है कि आपको समझ आ गया होगा कि इस उदाहरण में पहला विकल्प क्यों सही है और दूसरा विकल्प क्यों गलत है। अध्यापक भी कक्षा में विद्यार्थियों की सूझबूझ का परीक्षण ऐसे ही कुछ उदाहरणों की मदद से कर सकते हैं।